सो वेल, और बहुत सारे बच्चे थे जो रिसेंटली में इसी साल अपनी आरबीएससी ट्वेल्थ क्लास की इन लोगों ने परीक्षाएं दी थी। अब मैंने तुमको इससे पहले प्रीवियस वीडियो बनाया था जहां पे मैंने तुम्हें बताया था कि आपकी मार्कशीट वगैरह का जो काम है वो लगभग प्रोसेस यहाँ पे कंप्लीट कर ली गई है। बट यहाँ पे कई स्टूडेंट अभी भी जा रहे थे स्कूलों में, स्पेशली ट्वेल्थ क्लास वाले स्टूडेंट, तो उनको जो है मार्कशीट नहीं दी जा रही थी, जिसके कारण से उनको एडमिशन के लिए थोड़ी सी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। बट यहाँ पे आप लोगों की मार्कशीट से जुड़ी काफी इंपॉर्टेंट अपडेट इस वक्त की आ रही है। वो अपडेट मैं तुम्हें पूरा इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो भाई वीडियो को एंड तक जरूर देखना। एंड अगर साथ में आप चैनल पे नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सबसे पहले आप आज के एक न्यूज़पेपर की एक कटिंग देख पा रहे होंगे जहां पे अगले सप्ताह से स्टूडेंट को मिल सकेंगे मूल दस्तावेज। अब क्या है, कौन से कौन से दस्तावेज हैं, सब कुछ मैं तुम्हें बता देता हूं। आरबीएससी बारहवीं और वरिष्ठ उपाध्याय की मार्कशीट मूल प्रमाण पत्र रवाना हो चुके हैं। अब कहां से रवाना हुए, कैसे रवाना हुए, कहां से मिलेंगे, वो भी तुम्हें मैं पूरा बता देता हूं। एक बार आप यहां पे जूम करके देख सकते हो। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा कक्षा बारहवीं कला, वाणिज्य और विज्ञान वर्ग तथा वरिष्ठ उपाध्याय के करीब 10 लाख स्टूडेंट की मूल मार्कशीट और प्रमाण पत्र गुरुवार को बोर्ड से रवाना कर दिए गए। 23 वाहनों से इन दस्तावेजों को प्रदेश के 200 से अधिक नोडल केंद्रों पर भेजा गया है। संभावना जताई जा रही है कि विद्यार्थियों को अगले सप्ताह में मार्कशीट और प्रमाण पत्र मिल सकेंगे। बोर्ड द्वारा सुबह ही वाहनों को रवाना कर दिया गया। जयपुर सहित प्रदेश के सभी जिलों में ये वाहन नोडल केंद्रों पर पहुंचेंगे और दस्तावेज संबंधित अफसर को सौंप दिए जाएंगे। बोर्ड के क्रमिकों की निगरानी में इन वाहनों को रवाना किया गया है। प्रत्येक वाहन में दो दो कार्मिक भेजे गए हैं। बोर्ड के आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक ये 23 वाहन 7 से लेकर 11 नोडल केंद्रों पर इन दस्तावेज को छोड़ेंगे, यानी करीब 200 से अधिक नोडल केंद्रों पर यह सामग्री पहुंचेगी। 3 दिन तक का इसमें समय आपका लगने वाला है, ये मेन पॉइंट को आप याद रखना। प्रत्येक वाहन अलग अलग जिलों में जाएगा। श्री गंगानगर, जैसलमेर, बाड़मेर, हनुमानगढ़ तथा आसपास के जिलों में सामग्री पहुंचने में करीब 3 दिन लगेंगे। अजमेर से दूरी अधिक होने और कई नोडल केंद्रों पर सामग्री पहुंचाने को देखते हुए इतना समय लगने की संभावना जताई जा रही है। तो ये जो आपकी अपडेट थी, ये आपके पिछले ही सप्ताह की जो अपडेट थी, जिसमें गुरुवार और शुक्रवार के दिन यहाँ तकरीबन कितना आप देख सकते होंगे कि तकरीबन इन्होंने 23 वाहन में भाई 200 जो आपके केंद्र हैं उन केंद्रों में इन परीक्षाओं की जो मार्कशीट है भेज दी थी, जिसे जाने में 3 दिन से अधिक का समय लगने वाला था और नेक्स्ट सप्ताह से। तो अब मैं बताऊं तो ये गुरुवार की जो खबरें थी, गुरुवार के बाद में शुक्रवार, शनिवार, रविवार, ठीक है, आपके ये दो तीन दिन हो गए। अब आया आपका नेक्स्ट सप्ताह, मतलब आज का दिन सोमवार। तो सोमवार के दिन से आपके जो नोडल केंद्र हैं जहां पे आपकी मार्कशीट जमा है, वहां से आपके बारहवीं की मार्कशीट को आपके स्कूल के जो प्रधानाध्यापक हैं उनको अब मिल जाएगी। अब ये डिपेंड करता है कि आपके स्कूल के जो प्रधानाध्यापक हैं, जो आपके भाई हेड मास्टर हैं, वो इस चीज को कितने जल्दी जाके कितना सिंसियरली तरीके से इस एक्टिविटी में वर्क करते हैं, वो टोटली डिपेंड यहाँ पे करने वाला है। तो आप सोमवार से, आज के दिन से, अब आप नेक्स्ट कभी भी अगर स्कूल जा रहे हो या फिर आपको मूल दस्तावेज डॉक्यूमेंट इंपॉर्टेंट वाले चाहिए तो उसके लिए आप अब स्कूल में जाके विजिट कर सकते हो। यहाँ पे नोडल केंद्रों में रविवार के दिन ये सब चीजें आपकी भेज दी गई थी। अगर आपके स्कूल वालों ने जल्द से जल्द इन चीजों को कलेक्ट कर लिया होगा, हाँ ये बात अलग हो सकती है कि उन्हें थोड़े से यहाँ पे टाइम और लग सकता है। किस चीज के लिए, वो है आपके भाई वेरिफिकेशन के लिए, या फिर हेडमास्टर के सिग्नेचर हो गए, या फिर डॉक्यूमेंट में कुछ चीजें गलत तो नहीं है, या फिर डॉक्यूमेंट बराबर तो आया, तो ये चीजें चेकिंग की प्रोसेस के लिए टाइम ले अगर स्कूल, और उसके बाद आपको वितरित करना शुरू करे तो उसके लिए आपके स्कूल में पहुंचना जरूरी है, जो कि पहुंचा दिए गए हैं। तो आप एक बार स्कूल जाके जरूर इस चीज के लिए विजिट कर सकते हो। अधिक और कोई अगर आपको जानकारी चाहिए तो भाई नीचे कमेंट बॉक्स में आप जानकारी के लिए बिल्कुल मुझे आ, कमेंट कर सकते हो, मैं अच्छे से आपको वहीं पे समझा दूंगा, या नेक्स्ट कोई प्यारा सा वीडियो आप लोगों के लिए बना दिया जाएगा। फिलहाल के लिए सिर्फ इतना था, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और चैनल पे नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।